अब बच्चों कुछ और इंपॉर्टेंट बात देखते हैं कि आपका जब टक्कर होती है तो क्या संवेग संरक्षित रहता है या नहीं रहता है। बच्चों ड्यूरिंग COLLISION यानी कि टक्कर के दौरान निकाय का संपूर्ण संवेग संरक्षित है, किंतु यहाँ पर आपकी यांत्रिक ऊर्जा, ऊर्जा की बात नहीं कर रहा मैं, ऊर्जा भी संरक्षित रहेगी, लेकिन अगर मैं कहूँ यांत्रिक ऊर्जा जो कि आपका योग होता है स्थितिज ऊर्जा प्लस गतिज ऊर्जा का, तो वो संरक्षित नहीं रहती। तो रह भी सकती है, नहीं भी रह सकती है। हमने टक्कर के प्रकार में देखेंगे कि किसमें आपकी यांत्रिक ऊर्जा संरक्षित रहती है, किसमें यांत्रिक ऊर्जा संरक्षित नहीं रहती है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो हमें याद होने चाहिए। अब टक्कर के प्रकार, तो देखो जब बच्चों टक्कर होती है तो होता क्या है, थोड़ा इस पॉइंट को देख लेते हैं, उसके बाद टक्कर के प्रकार की भी बातचीत करेंगे। तो बच्चों ध्यान से देखें, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, जैसे मान लेता हूं मेरे पास एक ये बॉडी है और दूसरी बॉडी कुछ ये है, कुछ इस तरीके से ये दो बॉडी है, इसका केंद्र तथा इसका केंद्र जो है वो ये है। देखिए अभी ये मान लेता हूं यू ए वेग से चल रही है और ये यू बी वेग से चल रही है, तो ये एक दूसरे में क्या कर रहे होंगे, घुसने की कोशिश कर रहे होंगे। ये इसका शेप बिगाड़ रही होगी, बॉल बी जो है बॉल ए का शेप बिगाड़ रही होगी, बॉल ए जो है बॉल बी का शेप बिगाड़ रही होगी। शेप में कैसे चेंजेस आएंगे यानी कि विरूपण कैसा होता है, इसको बाद में देखेंगे। कुछ बेसिक बेसिक टर्म्स को जानना जरूरी है। तो बच्चों देखो यहाँ पर जो है ना, ये एक दूसरे को स्पर्श कर रहे हैं, वैसे मैंने दिखा दिया है, लेकिन ऐसा होगा कि जब वास्तविक चित्र होगा तो उसमें आपको देखने को भी मिलेगा कि केवल मात्र एक बिंदु पर स्पर्श कर रहे होंगे निश्चित तौर पर। तो आप देखें कि इन दोनों की एक उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा होगी, जिसे हम बोलते हैं कॉमन टेंजेंट, हिंदी में बोलेंगे उभय, उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा, उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा। तो बच्चों जो इनके बीच में अभी देखो, मैं बॉल ए को अलग से बनाता हूं, यहां पे ध्यान से देखिए बेटा, बहुत ध्यान से, बॉल ए पे यहां पर स्पर्श हो रहा है ना, बॉल बी क्या कर रही है, इसमें घुसने की कोशिश कर रही है, तो एक बल लगा रही है, देखो ये आ गया, ठीक है। अब ये बॉल जो आपकी कॉमन टेंजेंट है या उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा है वो इस तरीके से है, ठीक, तो इसके लंबवत आ रहा है, ठीक है। और अगर मैं ये बात करी मैंने बॉल ए की, और ये फोर्स जो लगा रही है बॉल ए पे कौन लगा रही है, बॉल बी लगा रही है। इसी तरीके से अगर मैं बॉल बी की बात करूं तो बॉल बी का मान लेते हैं भाई यही था अपना, यहाँ पर है कॉमन टेंजेंट और यहाँ पर जो है बॉल ए इस पे बल लगा रही है, एफ बी ए बल लगा रही है, और ये इसमें घुसने की बॉल ए जो है बॉल बी में घुसने की बच्चों कोशिश कर रही है। अब क्या होगा, यहाँ पे विरूपण चालू हो जाएगा, ठीक है ना।
तो इसको समझेंगे बाद में। देखो जिस लाइन के, अब देखो ये जो है आपका इस तरीके से लग रहा है ये, तो यहाँ पर अगर मैं बेटा यहाँ पे दिखाऊं तो देखो ये फोर्स आपका नॉर्मल ऐसे लग रहा होगा, जैसे हम कह रहे हैं भाई आपका ये एफ ए बी फोर्स लग रहा है वो यहाँ होगा बच्चों, और एफ बी ए फोर्स जो लग रहा होगा बेटा वो यहाँ लग रहा होगा। आसान बातचीत है। अब देखो यहाँ पर आपके विरूपण करने वाले फोर्सेस या फिर मैं कहूँ आपके आवेगी बल या इंपल्सिव फोर्सेस आ रहे हैं। जिस रेखा के अनुदिश, याद रख लेना ये बात एकदम स्पष्ट तौर पर, जिस रेखा के अनुदिश आपके ये आवेगी बल आते हैं, इस रेखा को हम टक्कर की रेखा या लाइन ऑफ संघट्ट की रेखा या लाइन ऑफ इंपैक्ट बोलते हैं। तो लाइन ऑफ इंपैक्ट जिस रेखा के अनुदिश आपके किस प्रकार के बल आ रहे हैं, आवेगी बल आ रहे हैं, उस रेखा को हम बोलते हैं लाइन ऑफ इंपैक्ट। सामान्य तौर पर आपको देखने को मिलेगा कि जो लाइन ऑफ इंपैक्ट है ये कॉमन टेंजेंट के लंबवत या परपेंडिकुलर होती है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, इसको याद रखिएगा, ठीक है। अब संघट्ट के प्रकार हमें देखने हैं तो हमें दो बातें पता है, लाइन ऑफ इंपैक्ट पता चल गई और उभयनिष्ठ स्पर्श रेखा पता चल गई। अब बच्चों ये बॉलें गति भी तो कर रही थी, तो अगर देखो ये देखो ये आपकी बॉल की गति है, बॉल ए की गति है और बॉल बी की गति ये है, ये दोनों भी यानी कि इसकी गति की रेखा की दिशा, या इसकी गति की दिशा, ये इसकी गति जो है जिस रेखा के अनुदिश हो रही है उस रेखा, और इसकी जो गति जिस रेखा के अनुदिश हो रही है वो दोनों आपकी लाइन ऑफ इंपैक्ट के पैरेलल है। तो आपकी ये एक विमीय टक्कर कहला जाती है, जिसे आप क्या बोलते हैं, सम्मुख टक्कर, head on collision भी बोल दिया जाता है। तो ध्यान से समझिएगा कि यदि जिस रेखा के अनुदिश बॉलें गति कर रही हैं, साथ ही साथ लाइन ऑफ इंपैक्ट या जिस रेखा के अनुदिश आपके आवेगी बल आए हैं वो दोनों रेखा एक दूसरे के ऊपर कोइंसाइड करती हो, तो इस प्रकार की टक्कर को बच्चों हमने कह दिया सम्मुख टक्कर या एक विमीय टक्कर। ठीक, समझ में आया ना? तो अब एक विमीय टक्कर में क्या-क्या हो सकता है, आइए देखते हैं। तो बच्चों अभी हम जानने जा रहे हैं कि क्या होते हैं संघट्ट के प्रकार। तो देखो संघट्ट के प्रकार जो है किए गए हैं, एक तो दिशा के आधार पर है, दूसरा ऊर्जा के आधार पर है। तो बच्चों अभी हमने थोड़ी देर पहले यही देखा था कि किस तरीके से दिशा के आधार पर आपके संघट्ट के प्रकार हैं। तो सबसे पहले दिशा के आधार पर दो होते हैं संघट्ट के प्रकार। पहला प्रकार आपको पता है, एक विमीय टक्कर भी बोलते हैं, सम्मुख टक्कर भी होते हैं। अब मान लो आप दौड़ते हुए जा रहे हो, आपका सामने से दोस्त दौड़ता हुआ आ रहा है और दूसरे में भिड़ गए, तो ये आपकी कौन सी कहलाई टक्कर? सम्मुख टक्कर कहलाई। इसमें टक्कर के उपरांत भी जो वस्तुएँ हैं, एक ही रेखा, जिस रेखा के अनुदिश पहले दिशा अलग अलग हो सकती है। भाई एक रेखा में दो दिशा संभव है, आगे की तरफ़ या पीछे की तरफ़। लेकिन उसी रेखा के अनुदिश गति करते हैं तो इस प्रकार की टक्कर को हम एक विमीय टक्कर भी कह देते हैं। अगली जो आपकी आती है तिर्यक टक्कर, तो उसको एक उदाहरण से समझ लेते हैं, उसके बाद उसकी डिटेल में जानते हैं कि बच्चों क्या होती है तिर्यक टक्कर। तो सबसे पहले देखो, मान लो ये आपके पास बच्चों ये है एक इंक्लाइंड प्लेन, जिसे हिंदी में आनत तल भी बोला जाता है। और ये देखिए आपकी इसके ऊपर एक बॉल कुछ यहाँ से गिरी है, ऊपर से कुछ इस तरीके से एक बॉल गिरी है। तो आप देखिए जो बॉल गति कर रही थी उसकी गति की दिशा, जिसे हम कहते हैं लाइन ऑफ़ मोशन, तो ये रही बेटा, ये लाइन ऑफ़ मोशन तो ये रही, लेकिन जो आपके आवेगी बल आ रहे हैं ना, ये आवेगी बल तो इस पॉइंट ऑफ़ कांटेक्ट पर आएँगे, ये आवेगी बल बच्चों इस पॉइंट ऑफ़ कांटेक्ट पे आएँगे, तो ये रेखा आपकी कहलाएगी लाइन ऑफ़ इंपैक्ट, जैसा कि हमने पहले भी जाना था। तो लाइन ऑफ़ इंपैक्ट और लाइन ऑफ़ मोशन एक ही साथ, एक ही मतलब एक दूसरे के ऊपर नहीं है, स्थित नहीं है, तो कोइंसाइड नहीं कर रहे हैं। और अगर ऐसा नहीं कर रहा तो मैंने क्या कहा था, ये टक्कर आपकी तिर्यक टक्कर या इंग्लिश में oblique collision कहलाता है बच्चों। समझ में आती है, आसान बातचीत है ना। तो line of motion line of impact के अलोंग नहीं है, तो ये आपकी टक्कर क्या हो गई आपकी, ये टक्कर बच्चों कहलाई आपकी तिर्यक टक्कर। ठीक, एक और एग्जाम्पल देख लो, मान लो आपने कैरम तो खेला ही होगा, कैरम खेला है ना, तो अब आप देखें कैरम में क्या है कि मान लेते हैं एक आपका ये जो स्ट्राइकर है वो ना ऐसे छू के चला गया, तो आपकी देखें आवेगी बल तो इस दिशा में आए, पर टक्कर की जो जो गति की दिशा है वो ये है। तो क्या होता है, गोटी आपने देखा होगा ऐसे चली जाती है, है ना, देखा होगा, इसकी दिशा कुछ परिवर्तित हो जाती है, ये गोटी इस तरीके से चली जाती है और यहाँ पे मान लो छेद होता है तो उसमें घुस जाती है, आपका कैरम में आप जीत जाते हो। ठीक, तो इस तरीके की आपने देखी होगी चीज। तो ये आपकी टक्कर कौन सी कहलाएगी, तिर्यक टक्कर। तो बेटा आपकी टक्कर के जो प्रकार हैं दिशा के आधार पर दो तरीके से रखे गए हैं। पहले आपकी आपकी कौन सी आ गई टक्कर, जल्दी से बोलो, पता है आप लोगों को? यस, एक विमीय टक्कर जिसे हम head on collision या सम्मुख टक्कर भी कहते हैं। दूसरी आपकी आ गई oblique collision जिसे आपका तिर्यक टक्कर या द्विविमीय टक्कर भी कहते हैं। विभिन्न कोणों में एक ही समतल में गति करने लगते हैं। तो कैरम की ऐसी गोटी, हम उस गोटी की बात नहीं कर रहे जो उछल के बाहर कूद जाती है, उसकी बात नहीं है बच्चों, बात तो सिंपल वही है जो कैरम के तल में ही चल रही होती है। तो अब ऊर्जा के आधार पर भी टक्कर का विभाजन किया गया है।
अब ऊर्जा के आधार पर कैसे टक्कर का विभाजन किया गया होगा, इस बात को थोड़ा सा सोच लेते हैं। तो कई बार आप लोगों ने क्या किया होगा बच्चों, देखा होगा कि आप बॉल को ऐसे ऐसे करके जोर जोर से पीट रहे हो, ठीक। तो क्या होता है, बॉल का जो बेस है वो कुछ गर्म पड़ जाता है, तो कहीं ना कहीं वो ऊर्जा, ऊष्मीय ऊर्जा कहाँ से आई? वो ऊष्मीय ऊर्जा अगर आई है तो वो कहीं ना कहीं गतिज ऊर्जा का ह्रास हो रहा था बार बार, उसकी वजह से आई है। तो यानी कि हमारी कुछ टक्कर ऐसी होती हैं जिसमें आपकी गतिज ऊर्जा नियत रहती है निकाय की और किसी में नहीं रहती है। तो जिन टक्करों में वस्तु की, या मैं कहूँ ज्यादा अच्छे से निकाय की गतिज ऊर्जा आपकी संरक्षित रहती है, तो इस प्रकार की टक्कर को बच्चों हम कहते हैं आपकी प्रत्यास्थ टक्कर, इलास्टिक कोलिजन। ठीक, कैसी टक्कर कहलाती है बच्चों ये? प्रत्यास्थ टक्कर, इलास्टिक कोलिजन। और जिनमें आपकी ऊर्जा संरक्षित नहीं रहती वो आपकी कहलाती है अप्रत्यास्थ टक्कर, इनइलास्टिक कोलिजन। और जिसमें अधिकतम ऊर्जा की हानि हो जाए, जिसमें अधिकतम कौन सी ऊर्जा, गतिज ऊर्जा की हानि हो जाए, तो बच्चों वो कहलाती है आपकी अप्रत्यास्थ टक्कर। हिंदी नहीं इंग्लिश में इसे कहते हैं इनइलास्टिक कोलिजन। तो आपकी टक्कर के मैंने आपको पांच प्रकार के बता दिए। अब जानेंगे सम्मुख टक्कर के बारे में और कैसे होती है टक्कर में क्या होता है, कि टक्कर के ड्यूरेशन में क्या होता है, इन सारी चीजों को बहुत डिटेल में जानने वाले हैं बच्चों। तो इसलिए ये सारी चीजें हम नेक्स्ट लेक्चर में जानेंगे। आज के लेक्चर में हमने कवर किया टक्कर के प्रकार और टक्कर कैसे कहते हैं। जुड़े रहें Vyutpatti के साथ और जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।